हिंदुस्तान में बसने का तो आधे से ज्यादा पाकिस्तान खाली हो जाएगा। कटोरा लेकर घूमोगे, भीख भी नहीं मिलेगी।
तो दोस्तों नमस्कार, सत श्री अकाल, केम छो, कैसा गई। आज के दिन हम बात करेंगे तीन बड़ी फिल्मों के Box office collection के बारे में और दोस्तों आपको बताएंगे कि आखिरकार ये तीनों फिल्में अभी तक अपने तेरहवें दिन और जेलर मूवी अपने चौदहवें दिन कितने करोड़ रुपए का कारोबार करते हुए नजर आ रही है। वैसे दोस्तों आप सभी को बता दें कि हम हमारी वीडियो में मूवीज़ के सभी Box office collection की अपडेट भी देते हैं। अगर अभी तक आपने फिल्म Gadar 2 और ओ माय गॉड 2 का पब्लिक रिव्यू नहीं देखा तो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहले फिल्म ओ माय गॉड 2 की, तो दोस्तों मूवी के अंदर आपको सेक्स एजुकेशन के बारे में बताया जाता है, जहां पर दोस्तों पंकज त्रिपाठी अपने बेटे को काफ़ी अच्छे स्कूल में पढ़ाते हैं और दोस्तों उस स्कूल के अंदर एक मिसअंडरस्टैंडिंग होने के वजह से उनका बेटा गलत राह पर चले जाता है और मास्टरबेट करने लगता है। उसको पता चलता है कि उसका जो लिंग का परिवर्तन है और जो आकार है वो मास्टरबेट करने से बढ़ जाएगा। यही कारण है कि ओ माय गॉड 2 को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, ना कि यू ए सर्टिफिकेट दिया गया है। इस मूवी के अंदर आपको Akshy Kumar, पंकज त्रिपाठी और यामी गौतम काम करते हुए नजर आते हैं। फिल्म को काफ़ी रिसर्च करने के बाद में अमित राय ने डायरेक्शन दी है और मूवी की कहानी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इस मूवी के अंदर सबसे अच्छी बात मुझको ये लगी कि पंकज त्रिपाठी ने इस मूवी के अंदर काफ़ी अच्छा अभिनय निभाया है और वहीं पे दोस्तों इस मूवी के अंदर एक वेश्या को काफ़ी अच्छे और दोस्तों काफ़ी अच्छे संस्कार के साथ में हम सभी के बीच में पेश करा गया। यानी कि दोस्तों ओ माय गॉड 2 का जो मोटिव है वो किसी भी धर्म को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं बताया गया है, जबकि दोस्तों इस मूवी के अंदर हर एक चीज़ को काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन करा है। और दोस्तों इस मूवी के क्रिएटर्स ने एकदम साफ कह दिया है कि हम हमारे इस मूवी के अंदर किसी को भी ठेस पहुंचाने के लिए इस मूवी को नहीं बना रहे हैं। इनके जो सिद्धांत था वो आपको इस मूवी के एंड में देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म ओ माय गॉड 2 की, तो दोस्तों यह मूवी एक काफ़ी अच्छी फिल्म है जिसको आप बिना नेगेटिव वर्ड के साथ में देख सकते हैं। दोस्तों अब बात करी जाए ओ माय गॉड 2 के Box office collection की, तो दोस्तों मूवी ने अपने पहले दिन शानदार ओपनिंग ली और कमाए 10 करोड़ 26 लाख रुपए। फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में पिचासी करोड़ 5 लाख रुपए का आंकड़ा पार करा। फिल्म ने अपने दसवें दिन 12 करोड़ 6 लाख रुपए कमाए। फिल्म का ग्यारहवें दिन का कलेक्शन रहा 3 करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए और इसी के साथ यह फिल्म अपने बारहवें दिन 3 करोड़ 20 लाख रुपए तक का आंकड़ा पार कर चुकी थी, जिसके चलते दोस्तों फिल्म OMG हम सभी के बीच में अपने तेरहवें दिन का जो बज़ है, जो क्रेज़ है और जो ऑक्यूपेंसी है उस हिसाब से कारोबार करते हुए नजर आ रही है लगभग 3 करोड़ रुपए का, जिसके चलते इस फिल्म का 13 दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन 123 करोड़ रुपए हो चुका है। फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन बताया जा रहा है 155 करोड़ रुपए और फिल्म ने विदेशी मार्केट यानी कि ओवरसीज से कमा लिए हैं 22 करोड़ रुपए, जिसके चलते इस फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन एक सौ करोड़ रुपए का हो चुका है। यानी कि दोस्तों फिल्म यहाँ पर ऑल टाइम सुपरहिट हो चुकी है, क्योंकि मूवी का बजट था केवल साठ करोड़ रुपए। अब दोस्तों अगर हम बात करें मेगा स्टार Sunny Deol सर की one of the best action thriller film Gadar 2 के बारे में, तो आप सभी को पता है कि ऑडियंस इस मूवी को लेकर के काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थी और जैसे ही यह फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज़ कर दी गई वैसे ही दोस्तों ऑडियंस का प्यार इस मूवी के प्रति आपको देखने के लिए मिल जाता है। वो चाहे से गली हो, मोहल्ला हो, हर जगह का थिएटर आपको Gadar 2 को लेकर के आज भी काफ़ी ज़्यादा गूंजता हुआ नजर आएगा, क्योंकि दोस्तों मूवी के अंदर ऐसी ऐसी चीज़ें बताई गई हैं जिसको सुनने के बाद में हम सभी का दिल खुश हो जाता है, देश के प्रति काफ़ी ज़्यादा मान सम्मान भर जाता है और ऐसा हमारा मन करता है कि हम हमारे देश के लिए मर जाएं मिट जाएं तो वो भी कम होगा। ऐसे में बात करें Gadar 2 की, तो Gadar 2 में आपको वही दो पुराने गाने सुनने के लिए मिलते हैं, उड़ जा काले कावा मेरे और मैं निकला गड्डी लेके, जो कि दोस्तों इस मूवी का पूरी तरीके से माहौल बना देते हैं। और माहौल बनने के बाद में जहाँ जहाँ पर Sunny Deol सर की एंट्री होती है वहाँ वहाँ पर स्लो मोशन डाल के जो इन्होंने एडिटिंग करवाई है वो वाकई में काबिल तारीफ़ है, क्योंकि दोस्तों जहाँ जहाँ पर एक्शन आता है वहाँ वहाँ पर Sunny Deol सर का जो बज़ है, जो क्रेज़ है, वो थिएटर के अंदर ऑडियंस के साथ में चिल्लाते हुए गूंजते हुए नजर आता है। हर कोई दोस्तों हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगाता है और दोस्तों सभी कहते हैं हिंदुस्तान जिंदाबाद, भारत माता की जय। यही कारण है कि मूवी को ऑडियंस की तरफ से इतना अच्छा सपोर्ट देखने के लिए मिला। और साथ ही साथ दोस्तों मूवी के गाने जब बजते हैं तो थिएटर्स के अंदर लोग बाग नाचने लगते हैं। और अगर बात करें बाहर की तो Box office collection पे अभी भी दोस्तों मूवी को लेकर के काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट देखने के लिए मिल रही है और कई सारे दोस्त लोग इस मूवी को देख के आ चुके हैं और दोस्तों अभी भी वो इस मूवी को देखने जाने वाले हैं। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि ऑडियंस इस मूवी को लेकर के काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रही है। अब दोस्तों बात करें अगर फिल्म के कलेक्शन की, तो फिल्म Gadar 2 ने अपने पहले दिन 40 करोड़ 10 लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में ताबड़तोड़ कलेक्शन करे और सभी हेटर्स का मुंह काला करते हुए लगभग दो सौ चौरासी करोड़ तिरसठ लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने नौवें दिन 31 करोड़ 7 लाख रुपए कमाए और दोस्तों फिल्म ने अपने दसवें दिन यानी कि दोस्तों संडे को 38 करोड़ 90 लाख रुपए का ताबड़तोड़ कलेक्शन करा और दोस्तों उस दिन इस फिल्म का टोटल कलेक्शन हो चुका था तीन सौ छिहत्तर करोड़ रुपए। अब दोस्तों बात करें फिल्म के ग्यारहवें दिन के कलेक्शन की, तो दोस्तों फिल्म Gadar 2 ने अपने ग्यारहवें दिन 13 करोड़ 50 लाख रुपए कमाए और दोस्तों फिल्म का बारहवें दिन का कलेक्शन रहा 11 करोड़ 50 लाख रुपए का। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का 12 दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन तीन सौ करोड़ रुपए हो चुका था। अब दोस्तों बात करें फिल्म के तेरहवें दिन के कलेक्शन की, तो जिस हिसाब से मूवी का बस, क्रेज, ऑक्यूपेंसी देखने के लिए मिल रही है, फिल्म Gadar 2 अपने तेरहवें दिन लगभग 10 करोड़ रुपए तक का कारोबार करते हुए नजर आ रही है, जिसके चलते इस फिल्म का अभी तक का इंडियन नेट कलेक्शन 412 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन 480 करोड़ रुपए देखने के लिए मिल रहा है। और दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज यानी कि विदेशी मार्केट से कमा लिए हैं बयालीस करोड़ रुपए, जिसका दोस्तों वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन इस मूवी का हमको देखने के लिए मिल रहा है पाँच सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए। तो दोस्तों यहाँ पर तो Gadar 2 हम सभी के बीच में ऑल टाइम मेगा ब्लॉकबस्टर हो चुकी है, क्योंकि मूवी का बजट है केवल 100 करोड़ रुपए। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म जेलर मूवी की, तो दोस्तों ये फिल्म एक mass entertaining action thriller film है, जिसकी तारीफ करते हुए ऑडियंस थक नहीं रही है। और दोस्तों हर कोई रजनीकांत सर का जो फैंस है वह इनकी जो तस्वीरें हैं उसके ऊपर दूध चढ़ा रहे, तो कोई हार चढ़ा रहे, तो कोई दोस्तों अगरबत्ती लगा रहा है, तो कोई पूजा उतार रहा है। यानी कि दोस्तों उनके इलाके में तेलुगु, तमिल और मलयालम में रजनीकांत सर को एक तरीके से भगवान की तरह पूजा जाता है। और यही कारण है कि जब जेलर मूवी हम सभी के बीच में रिलीज करी गई तो मूवी ने अपने पहले दिन ओ माय गॉड 2 और Gadar 2 का भी रिकॉर्ड तोड़ते हुए केवल अड़तीस अड़तालीस करोड़ पैंतीस लाख रुपए का कलेक्शन करा। Gadar 2 और ओ माय गॉड 2 का रिकॉर्ड तोड़ते हुए 48 करोड़ 35 लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया, जो कि दोस्तों एक काफ़ी बड़ी बात है। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में 235 करोड़ पिचासी लाख रुपए कमा लिए। और दोस्तों फिल्म ने अपने दसवें दिन 16 करोड़ 50 लाख रुपए कमाए। फिल्म ने अपने ग्यारहवें दिन 19 करोड़ 20 लाख रुपए कमाए। दोस्तों फिल्म ने अपने बारहवें दिन 5 करोड़ 70 लाख रुपए कमाए। और दोस्तों यह फिल्म अपने तेरहवें दिन 4 करोड़ 50 लाख रुपए कमाते हुए नजर आ रही है, जिसके चलते दोस्तों यह फिल्म अपने चौदहवें दिन का जो प्रिडिक्शन है वो लगभग 13 करोड़ 40 लाख रुपए का बता रही है, तीन करोड़ चालीस लाख रुपए का बता रही है, जिसके चलते इस फिल्म का चौदह दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन दो सौ पंचानवे करोड़ चालीस लाख रुपए हो चुका है। और दोस्तों इस फिल्म का जो ग्रॉस कलेक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा देखने के लिए मिल रहा है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जेलर मूवी एक काफ़ी बड़े प्रॉफिट में आ चुकी है और दोस्तों बन चुकी है एक काफ़ी बड़ी ब्लॉकबस्टर। ओ माय गॉड 2 भी बन चुकी है ऑल टाइम सुपरहिट और दोस्तों Gadar 2 बन चुकी है ऑल टाइम मेगा ब्लॉकबस्टर। वैसे दोस्तों आपने इन तीनों में से कौन सी फिल्मों को देखा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।